तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में क्लास टेंथ का उर्दू हम लोग पढ़ने वाले हैं। चैप्टर नंबर थ्री, फोर और फाइव, तीन चैप्टर को हम लोग कंप्लीट करेंगे मात्र आज के इस एक वीडियो में। बड़ा ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, तीन चैप्टर एक ही वीडियो में कंप्लीट हो रहा है, इसी वजह से वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन आप लोगों को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए देखना है ताकि हर एक पॉइंट आप लोगों को समझ में आए और इस चैप्टर से किसी भी तरह का कहीं से भी क्वेश्चन पूछे तो आप लोग छोड़ कर नहीं आए, बल्कि हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर लगा कर आए। ठीक है, तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक आप लोगों को देखना है बिना स्किप किए और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझना है। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लोग चैप्टर नंबर थ्री को समझेंगे, उसके बाद से फोर को और उसके बाद से फाइव को, मतलब सीक्वेंस में ही। और इसके पहले जो मैं दो चैप्टर कंप्लीट करा चुकी हूँ, इसके पहले वाले वीडियो में, मतलब कि एक ही वीडियो में मैं आप लोगों को चैप्टर नंबर वन और टू कंप्लीट कराई करा चुकी हूँ। तो अगर वो नहीं देखे हैं, मतलब इसके पहले वाला वीडियो नहीं देखे हैं, चैप्टर वन और टू कंप्लीट नहीं किए हैं, तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है प्लेलिस्ट का। नहीं तो इसी चैनल के लोगों पर जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे ना तो Gyapan academy का होम पेज खुल जाएगा। तो फिर आप लोग प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाकर class tenth Urdu session 2024-25 के नाम से प्लेलिस्ट सेव है तो आप लोगों को दिख जाएगा। वहाँ पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर भी वीडियो आप लोगों को इसके पहले वाला जितना भी अपलोड हुआ है वो आप लोगों को मिल जाएगा। ठीक है ना, तो इसके पहले वाला चैप्टर, चैप्टर नंबर वन और टू I hope आप लोग पढ़ लिए होंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं चैप्टर नंबर थ्री। सबसे पहले फ़रार, ये जो है ना चैप्टर नंबर थ्री का नाम है, यानी कि फ़रार ये क्या है, एक अफसाना यानी कि कहानी है। Kati hui shakh ये भी अफसाना है और आशियाना ये भी अफसाना है, मतलब तीनों चैप्टर क्या है, अफसाना यानी कि कहानी है। तो सबसे पहले हम लोग फ़रार नाम का अफसाना पढ़ लेते हैं और इनके राइटर जो है ना, फ़रार नाम के इस अफसाना की जो अफसाना निगार मुसन्निफ़ यानी कि लेखक जो है उनका नाम है Sayyed mohammad mohsin. ठीक है, क्या नाम है, फ़रार नाम के इस अफसाने के, इस कहानी के लेखक कौन है, मुसन्निफ़ कौन है, तो Sayyed mohammad mohsin है। तो Sayyed mohammad mohsin के बारे में जो कुछ भी आप लोगों को जानना है, थोड़ा बहुत डिटेल्स इनके बारे में आप लोगों की बुक में दिया गया है, उसको मैं आप लोगों को बाद में बता दूंगी। लेकिन सबसे पहले इस कहानी को मैं आप लोगों को बता देती हूँ, इस चैप्टर को कंप्लीट कर देती हूँ ताकि बाद में हम लोग राइटर के बारे में पढ़ते रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो इस अफसाने की शुरुआत मैं करती हूँ। कहानी जो है ना, ये फ़रार नाम का अफसाना, देखिए टाइटल है फ़रार। फ़रार का मतलब होता है भाग जाना, मतलब कि इसमें ऐसा मतलब उस तरह का कहानी नहीं है जिसमें चोर चोरी करके भाग गया हो, ठीक है, ऐसा वाला कहानी नहीं है। फ़रार नाम इसलिए रखा गया है क्योंकि इसमें औरतों से एक शख्स है जो कि भाग रहा है, यानी कि औरतों से डर रहा है। मतलब कि इस कहानी का जो मरकरी मरकज़ी किरदार है, यानी कि मेन कैरेक्टर, हीरो आप कह सकते हैं, वो है महमूद। महमूद नाम का एक लड़का रहता है, वो इस कहानी का मेन कैरेक्टर है, यानी कि हीरो है।
जब ये छोटा बच्चा रहता है ना तो ये अपने मम्मी को अपने पापा के साथ झगड़ते हुए देखता है, अपने मम्मी का दबदबा जो पापा के ऊपर बना रहता था, ठीक है, उसको देखता है। एक मतलब आवाज़ निकालती थी तो महमूद दौड़ा हुआ चला जाता था, ठीक है, और उसकी मम्मी एकदम गुस्से में लाल हुई रहती थी और डांटा करती थी, ठीक है, मतलब घर पर एक तरह से उन्हीं का राज चलता था, ठीक है, अपने हस्बैंड को यानी कि अपने शौहर को भी डांट दिया करती थी, ठीक है। तो ये चीज़ देखकर जो है ना महमूद के माइंड में बचपन से ही ये बात फिट हो जाती है, उसके जहन में ये बात बैठ जाती है कि औरतें बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक होती हैं, ठीक है ना। ये इसके जहन में बात बैठ जाती है और फिर ये औरतों से डरने लगता है, क्योंकि अपने माँ को देखा रहता है अपने पिताजी के ऊपर यानी कि अपने वालिद के ऊपर दबदबा बनाते हुए, यानी कि अपने शौहर के ऊपर दबदबा बनाते हुए, ठीक है ना, डांटते हुए, फटकारते हुए, ठीक है ना। तो ये चीज़ उसके माइंड में फिट हो जाती है कि औरतें बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होती हैं और जब भी भी ये औरतों को देखता है तो उनसे डर जाया करता है, ठीक है। मतलब औरतों को देखकर इसके अंदर अजीब सी हरकत होने लगती है, ठीक है ना, तबीयत ख़राब टाइप का, बेहोश टाइप का ये होने लगता है, ठीक है। और और भी ज़्यादा इसका सीरियस पोजीशन हो जाता है जब इसके वालिद और वालिदा यानी कि इसके वालिदैन का इंतकाल हो जाता है। इसके मम्मी पापा जो है ना दस साल की उम्र में उनकी मौत हो जाती है, यानी कि महमूद अभी दस साल का ही रहता है तभी ये यतीम हो जाता है, इसके वालिद और वालिदा का इंतकाल हो जाता है, ठीक है। अब ये चला जाता है अपने मामू के यहाँ, वहाँ पर जाकर पढ़ाई करता है और स्कूल में वही हाल, ठीक है। स्कूल में ये चुपचाप रहता है और बाकी जितने भी स्कूल के इसके फ्रेंड थे या फिर जितने भी स्टूडेंट थे वो इसका मजाक उड़ाते रहते हैं, ठीक है। और ये चुपचाप स्कूल में रहा करता है। फिर स्कूल से कॉलेज में जाता है, ठीक है। उसके बाद से कॉलेज में भी इसका एक दोस्त रहता है अज़ीम, जो और इसके जितने भी दोस्त रहते हैं वो भी इसका मजाक उड़ाते हैं कि यार तुम्हारे अंदर पत, दिल नहीं पत्थर है, पत्थर, एक बड़ा सा पत्थर, ठीक है। देखो खालिदा तुमको कैसे देखा करती, छुप छुप कर नज़रें चुरा चुरा कर तुमको देख रही थी, अगर मैं होता तो कलेजा निकाल कर उसके सामने रख देता, कितनी खूबसूरत है खालिदा, और तुम हो कि खालिदा को भाव ही नहीं देते, ठीक है ना। मतलब प्यार मोहब्बत वाला सीन क्रिएट होता है कॉलेज में। और अज़ीम जो है ना मोटिवेट करता है महमूद को कि जाओ खालिदा से मिलो। तो कुछ देर के लिए महमूद जो है ना वो मोटिवेट भी हो जाता है, बोलता है कि ठीक है जब तुम लोग ऐसा बोल ही रहे हो, मतलब पहले महमूद तो मना करता है कि ऐसा कोई बात नहीं है, खालिदा मुझको इसी तरीके से देख रही थी। तो अज़ीम बोलता है नहीं नहीं बहुत बात, बहुत कुछ है, मतलब बात है, तुम जाकर उससे मिलो, ठीक है, वो तुमको छुप छुप कर नज़रें चुरा चुरा कर देख रही थी, तो जाओ तुम मिलो, ऐसा ही बात है। तो महमूद बोलता है कि अच्छा जब ऐसा ही बात है तो ठीक है, जगह जो है ना अज़ीम बताता है कि इस जगह पर तुम आ जाना, मैं खालिदा को लेकर आ जाऊंगा और तुम लोग आपस में बात कर लेना, ठीक है, यानी कि डेट पर बुलाता है। तो उसके बाद से क्या होता है, अगले दिन जाना रहता है उसी जगह पर खालिदा से मिलने के लिए। तो महमूद तैयार होकर और रास्ते में निकलता है उस जगह पर जाने के लिए, यानी कि खालिदा से मिलने के लिए। लेकिन आधे रास्ते में इसको इस चीज़ का एहसास होता है कि महमूद तुम गलत रास्ते पर जा रहा है, तुम भटक रहा है, ठीक है। और वहीं पर आधे रास्ते में ही महमूद जो है ना रुक जाता है और वापस अपने घर चला आता है, उस जगह पर नहीं जाता है जहाँ पर खालिदा इंतज़ार कर रही थी। इसको एहसास होता है कि ये प्यार मोहब्बत में पढ़ना जो है ना ये बहुत मतलब ज़िंदगी बर्बाद करने के बराबर है, ठीक है ना। अगर मैं इस प्यार मोहब्बत में पड़ गया तो फिर लाइफ में कामयाबी हासिल नहीं कर पाऊँगा, ठीक है ना। ये बहुत गलत रास्ता है, पहले कामयाब हो जाऊँ उसके बाद से देखा जाएगा, ठीक है। तो ये क्या किया, बीच रास्ते से वापस लौटकर अपने घर चला आया। अगले दिन जब अज़ीम मिला इससे तो पूछा कि तुम क्यों नहीं आए, खालिदा तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी, हम लोग भी इंतज़ार कर रहे थे, तुम आए क्यों नहीं। तो महमूद बहाना बना दिया कि अरे मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी, बुखार वगैरह लग गया था, इसी वजह से मैं नहीं आ सका, ठीक है, और बात को टाल दिया। सोचिए यहाँ पर महमूद कितना समझदारी से काम लिया। और उसके बाद से महमूद एकदम आप यूँ कह सकते हैं कि इतना कड़ी मेहनत किया, कठिन परिश्रम पढ़ाई में, इतना मतलब जी जान झोंक कर पढ़ाई किया कि ये एक दिन डिप्टी कलेक्टर बन गया। और जब ये डिप्टी कलेक्टर बन गया ना, यानी कि अपनी ज़िंदगी में कामयाब हो गया, तब चारों तरफ से इसके पास रिश्ते आने लगे, बड़े बड़े घर के, आप यूँ कह सकते हैं बड़े बड़े घर से रिश्ते आने लगे, ठीक है, ढेर सारे रिश्ते आने लगे। और उसी में से एक रिश्ते को ये सिलेक्ट कर लेता है, यानी कि बहुत सारे लड़कियों के फ़ोटो आते हैं तो उसी एक फ़ोटो को ये सिलेक्ट कर लेता है और रिश्ता तय हो जाता है। तो सोचिए यहाँ पर महमूद अगर उस दिन चला जाता, खालिदा से मिल लेता और प्यार मोहब्बत में पड़ जाता, तो क्या ये डिप्टी कलेक्टर बनता और अपनी ज़िंदगी में कामयाबी हासिल कर पाता? नहीं कर पाता। तो यही चीज़ है जो कि मैं आप सभी लोगों को भी समझाना चाहती हूँ कि इस चीज़ में जो कि देखिए यही उम्र होता है स्टूडेंट को भटकने का, ठीक है, लेकिन इस पर अगर आप लोग मतलब इस उम्र में अगर आप लोग कंट्रोल कर पाते हैं तो फिर लाइफ में आप लोगों को कामयाबी ही कामयाबी मिलेगी, ठीक है ना। और इसी बात पर राहत इंदौरी जी का मुझे एक शेर याद आ गया है। उनका शेर है कि लोग हर मोड़ पे रुक रुक के संभलते क्यों हैं, इतना डरते हैं तो घर से बाहर निकलते क्यों हैं। लोग हर मोड़ पे रुक रुक के संभल संभलते क्यों हैं, इतना डरते हैं तो घर से बाहर निकलते क्यों हैं। मोड़ होता है जवानी का संभलने के लिए, लेकिन सभी लोग यहीं पर आके फिसलते क्यों हैं, ठीक है। ये जो है ना शेर राहत इंदौरी जी का शेर है और बहुत ही खूबसूरत है। तो वही बात है कि जवानी का जो मोड़ होता है ये संभलने के लिए होता है, लेकिन सभी लोग यहीं पर आकर फिसल जाते हैं, लेकिन आप लोगों को यहाँ पर संभलना है, ठीक है ना। कभी भी इस तरह का माहौल, इस तरह का सिचुएशन क्रिएट हो, तुरंत वहाँ से हट जाए, ठीक है, और अपने पढ़ाई पर, अपने कैरियर के बारे में सोचें, ठीक है। पहले आप लोग ज़िंदगी में कामयाब हो जाए, उसके बाद से इस चक्कर में आप लोग पढ़िएगा, ठीक है। तो यहाँ पर महमूद जो है ना वो कामयाब हो जाता है, डिप्टी कलेक्टर बन जाता है और बड़े बड़े घर से रिश्ते आने लगते हैं। उसी में से एक रिश्ते को ये सेलेक्ट कर लेता है। उस लड़की का नाम रहता है ज़बीदा, यानी कि जिस लड़की से महमूद की शादी तय होती है। उस लड़की का क्या नाम रहता है? ज़बीदा रहता है। ज़बू ज़बीदा जो है ना, अभी इसका मैट्रिक का इम्तहान नहीं हुआ रहता है, तो तय ये होता है कि ज़बीदा का जब मैट्रिक का इम्तहान हो जाएगा यानी कि एग्ज़ाम हो जाएगा तब शादी कर दी जाएगी, ठीक है। तो महमूद कुछ दिनों के लिए रुक जाता है, ठीक है। और जब कुछ दिनों के बाद ज़बीदा का एग्ज़ाम हो जाता है, मैट्रिक का एग्ज़ाम हो जाने के बाद ही मैट्रिक एग्ज़ाम में पास भी हो जाती है, तो और ख़ुशी से शादी की तैयारी होने लगती है, ठीक है। शादी की तैयारी धूमधाम से होने लगती है और यहाँ तक कि महमूद चला जाता है अपने ससुराल, निकाह पढ़ा, मतलब आप यूँ कह सकते हैं निकाह होना था तो अपने ससुराल जाता है शादी करवाने के लिए, वहाँ पर निकाह भी हो जाता है। निकाह हो जाने के बाद जब शादी कराया जाता है यानी कि दूल्हे को जब घर के अंदर लेकर जाया जाता है, तो उस वक्त का सिचुएशन समझिए। यहाँ पर निकाह तो हो गया और महमूद को जब घर के अंदर लेकर गए लोग, तो फिर जब उस घर में ढेर सारी औरतों को एक साथ महमूद देखा ना, तो फिर ये घबरा गया और पसीने इसके छूटने लगे, क्योंकि इसको बचपन से ही, मैं आप लोगों को बताई, इस बचपन से ही इसके जहन में ये बात बैठ गई रहती है कि औरतें बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होती हैं। और जब एक साथ ढेर सारी औरतों को ये देखता है ना, कोई मोटी, कोई पतली, कोई टेढ़ा मुंह, कोई खूबसूरत मुंह, ठीक है, तो मतलब ये अजीब सा घबरा जाता है, पसीने छूटने लगते हैं, इसका मतलब हवा गुम हो जाता है, आप यूँ कह सकते हैं कि। और उसके बाद से क्या करता है, इसका शरीर ठंडा होने लगता है, ठीक है, अजीब सी हरकत टाइप का ये करने लगता है, ठीक है। एक साथ ढेर सारी औरतों को देखकर ये बेहोश टाइप का हो जाता है, वहीं पर गिर पड़ता है। अब महमूद के जो ससुर हैं वो आते हैं, घर के सभी लोग आ जाते हैं, पानी मारा जाता है चेहरे पर, लेकिन फिर भी इसको होश नहीं आता है। मतलब कि ऐसा लगता है कि ये ज़िंदगी में कभी बोलना सीखा ही नहीं हो, ठीक है, उस तरह का ये हरकत करता है, ठीक है। और लास्ट में बेहोश टाइप का हो जाता है और फिर यहीं पर कहानी का दी एंड हो गया, इसके आगे नहीं बताया गया है। मतलब कि यहाँ पर वो फ़रार का रास्ता अपनाता है, महमूद जो है ना वो फ़रार का रास्ता अपनाता है। वो चाहता नहीं है कि उस घर में जाए, क्योंकि उसमें, उस घर में ढेर सारी औरतों की भीड़ है और औरतें से ये जो है ना बहुत ज़्यादा डरता है, घबरा जाता है, ठीक है, और इसी वजह से वो फ़रार का रास्ता अपनाता है, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनली कहानी का दी एंड हो जाता है, ठीक है। तो चैप्टर नंबर थ्री यहाँ पर कंप्लीट हो गया। राइटर के बारे में हम लोग समझेंगे। सबसे पहले चैप्टर नंबर फोर और फाइव, इन दोनों चैप्टर को कंप्लीट कर लेते हैं। यानी कि सबसे पहले मैं तीनों चैप्टर का कहानी बता दे रही हूँ, कंप्लीट कर दे रही हूँ, उसके बाद से तीनों चैप्टर के राइटर के बारे में मैं आप लोग को लगातार बता दूँगी, ठीक है। जितना भी जानकारी दिया गया है वो सारा बता दिया जाएगा। चैप्टर नंबर फोर का नाम है Kati hui shakh. ये भी क्या है, अफसाना यानी कि कहानी है। और इस अफसाना के अफसाना निगार यानी कि जो लेखक है, मुसन्निफ़, वो है डॉक्टर Qamar jahan, ठीक है। तो Kati hui shakh के मुसन्निफ़ यानी कि लेखक कौन है, Qamar jahan.
Qamar jahan के बारे में भी हम लोग बाद में समझेंगे, सबसे पहले मैं इस कहानी को बता देती हूँ। देखिए, Kati hui shakh, इसका जो मेन कैरेक्टर है यानी कि मरकज़ी किरदार हीरो, उसका नाम तो नहीं बताया गया है, लेकिन हाँ उसकी पूरी कहानी बता दी गई है। आखिर इस अफसाना का नाम Kati hui shakh क्यों रखा गया है? जिस तरीके से एक पेड़ से उसका शाख कट कर अलग हो जाता है और फिर उसको जोड़ने की कितनी भी कोशिश कर लो लेकिन उस पेड़ से वो शाख जुड़ नहीं पाता, यानी कि टहनी जब एक बार कट कर अलग हो गया तो दोबारा जुड़ नहीं पाता है। बिल्कुल उसी तरीके से रिश्ते जब एक बार टूट जाया करते हैं ना, तो फिर वो दोबारा पहले जैसे नहीं जुड़ सकते हैं। ठीक है, पहले जैसे जोड़ने की कितनी भी कोशिश करो दरार तो दिखाई देगा ही। ठीक है, तो कुछ इसी आप यूँ कह सकते हैं इसी पर बेस्ड ये कहानी है Kati hui shakh, जिसमें एक शख्स रहता है जो अपने गांव में अपने माता पिता अपने दोस्तों के साथ रहता है। ठीक है, अपने वालिदैन के साथ हंसी खुशी ज़िंदगी बिता रहा होता है। ठीक है, और उसके बाद से उसके दोस्त भी रहते हैं और छोटा सा गांव रहता है, छोटा सा परिवार रहता है, लेकिन भरपूर प्यार मोहब्बत इसको मिलता है। लेकिन इसको अचानक ये इसके दिमाग में ये बात आती है कि यार तू तो एक कुएं के मेंढक के बराबर है, तुझे बाहर निकलना चाहिए और इस हसीन और रंगीन दुनिया को देखना चाहिए। इतना पढ़ लिख कर क्या फ़ायदा, इतना डिग्री, बड़ा बड़ा डिग्री लेकर रखा है और तुम बाहर निकल नहीं रहा है। ठीक है, मतलब इसको घूमने का मन करता है, मतलब ये चाहता है, इसके जहन में ये बात आती है कि मुझे बाहर विदेश जाना चाहिए, वहाँ पर कमाना चाहिए, इस हसीन और रंगीन दुनिया को देखना चाहिए। ठीक है ना, कमा कर जो है ना दौलत और इज़्ज़त भी कमाना है। ठीक है, और बड़ा आदमी बनना है और इस हसीन और रंगीन दुनिया का मज़ा लुत्फ़ उठाना है। ठीक है ना, ये चीज़ इसके दिमाग में आती है, ये बात जो है ना इसके जहन में आती है। और उसके बाद से ये क्या करता है, जाकर फटाफट जो है ना अपना पासपोर्ट बनवाता है और अपने जो है ना इसके जितने भी परिवार वाले रहते हैं, इसके जितने भी दोस्त रहते हैं, उनको छोड़कर विदेश जाने का ये फ़ैसला ले लेता है। ठीक है, दोस्त भी रोकने की कोशिश करते हैं, नहीं रुकता है ये, मतलब कि आप ये सकते हैं कि ये सेल्फिश टाइप का हो जाता है वहाँ पर कुछ देर के लिए। और इसके जो वालिद थे यानी कि पिताजी, उनकी तबीयत भी ख़राब रहती है, लेकिन तबीयत ख़राब होने की हालत में भी अपने मम्मी पापा यानी कि अपनी वालिद और वालिदा, अपने दोस्तों को, अपने गांव को छोड़कर ये चला जाता है। ठीक है ना, और चला जाता है, जाकर स्टेशन पर रुकता है और उसके बाद से क्या होता है, बस स्टेशन पर जाकर ये ख्यालों में डूबा रहता है कि अब मैं जाऊंगा, हसीन और रंगीन दुनिया को देखूंगा। ठीक है, और उसके बाद से जहाज़ पर जब बैठता है तो एयर होस्टेस जो है वो लाकर जो ट्रे होता है प्लेट में लाकर खाना देती है मुस्कुराते हुए, तो देखकर खुश हो जाता है कि अरे ये मुस्कुराहट मेरे लिए है, मतलब बहुत ज़्यादा देखता है कि अरे वाह जन्नत की हूर है, कितनी खूबसूरत है और मुस्कुरा कर हमको दे रही है। लेकिन जब वही मुस्कुराहट के साथ बगल में बैठे बूढ़े इंसान को भी वो मतलब खाने का जो प्लेट होता है उसको देती है, मतलब खाना देती है, तो फिर इसका भ्रम टूट जाता है। इसको मतलब ये एहसास हो जाता है कि इसका काम ही है मुस्कुराकर खाना देना, खाना सर्व करना, ठीक है ना। फिर ये क्या करता है, फिर अपनी दुनिया में खो जाता है, सोचता है मैं ये करूँगा, वो करूँगा, यहाँ पर जाऊँगा, ठीक, ये देखूँगा, यहाँ पर ये करूँगा, ये जो है ना ये ख़रीदूँगा मैं, वो ख़रीदूँगा, बड़ा आदमी बनूँगा, ठीक है ना। मतलब कि तरह तरह के ख़यालात फिल्म स्क्रीन फिल्म स्क्रीन की तरह बदल बदल कर इसके जहन में आ रही थी, ठीक है ना, और बहुत ही ज़्यादा खुश था, ठीक है। लेकिन इसको इस चीज़ का एहसास नहीं था कि अपने ये वालिद वालिदा, अपने दोस्तों, अपने पूरे गांव को जो है ना ये अकेला छोड़कर चला आया है, ठीक है। सिर्फ खुदगर्ज बना हुआ है, सेल्फिश बनकर ये सभी को अकेला छोड़कर जा रहा है विदेश, ठीक है। विदेश चला गया, ठीक है, कुछ सालों तक विदेश में रहा और वहाँ की हसीन और रंगीन दुनिया को देखा, ऐश किया, मज़े किया, शादी भी हो गया था उसका, ठीक है ना, अपने फैमिली को वहाँ पर रखा था और बहुत देखते देखते ये मालदार भी हो गया, यानी कि बहुत कुछ पैसा कमाया, बड़ा आदमी भी बन गया और यहाँ तक कि फ्रिज, कूलर, फोर व्हीलर गाड़ी, आप यूँ कह सकते हैं कि बड़ा बंगला, सब कुछ हो गया इसके पास, ठीक है। दो तीन साल हो गए और तब जाकर इसको एहसास इस चीज़ का हुआ कि ये जो शहर की दुनिया है ना, ये एक मशीन की तरह है। मतलब यहाँ पर जितने भी लोग हैं वो मशीन की तरह है, सभी लोग काम कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, यहाँ पर सभी लोग प्रेजेंट यानी कि हाल में जी रहे हैं, ठीक है। रात को जो है ना एक लेट से आते हैं और फिर जो है सुबह में परिवार के यानी कि अपने बाल बीवी बच्चों के उठने से पहले ही काम पर चले जाते हैं और फिर काम करते हैं। पूरा दिन भर काम करने के बाद जब घर वापस लौटते हैं तो फिर अपने बाल बीवी बच्चों को सोया हुआ पाते हैं, फिर चुप जाओ, चुपचाप आकर सो जाओ। मतलब कि यहाँ पर रिश्ते नाते का कोई मोल नहीं है, यहाँ पर बात करने की भी फुर्सत नहीं है, समय नहीं है, यहाँ पर लोग मशीन की तरह लगे पड़े हैं पैसा कमाने के लिए, ठीक है ना। इस चीज़ का इसे एहसास होता है कि मैं गांव में था तो वहाँ पर भले ही मैं इतना पैसा नहीं कमाता था, लेकिन वहाँ पर अपनापन था, कुछ भी होता था तो पूरा गांव के लोग इकट्ठा हो जाते थे, पूछा करते थे, हाल चाल पूछा करते थे और हर सुख दुख में हमारा साथ दिया करते थे। लेकिन ये शहर की दुनिया मशीन की तरह है, ठीक है, सिर्फ पैसा कमाने के पीछे लगी हुई है, किसी से किसी का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। फैमिली वालों से भी खुलकर अच्छे से बात नहीं कर पाओ, सुबह जल्दी निकल जाओ और रात को लेट से आओ, सुबह आओ, सुबह और शाम को कभी भी अच्छे से बात नहीं हो पाता है, ठीक है ना। और यही बात जो है ना अपने दोस्त ये असद को बताता है, उसका दोस्त का नाम रहता है असद, ठीक है। तो वही उसका दोस्त असद बोलता है कि सही कह रहे हो तुम, ये जो शहर की दुनिया जो है ना ये मशीन की तरह हो गई है, सभी लोग हाल में जी रहे हैं, प्रेजेंट में जी रहे हैं, फ्यूचर का किसी को कुछ पता ही नहीं है।
और उसके बाद से जब इसको अपनी गलती का एहसास होता है कि मैं अपने गांव, अपने वालिद वालिदा और पूरे दोस्तों को छोड़कर सिर्फ सेल्फिश बनकर यहाँ पर आ गया था, ठीक है, जब इस चीज़ को उसका एहसास होता है तो फिर ये वापस गांव जाने के बारे में सोचता है। हालांकि बीच में इसके वालिद का भी इंतकाल हो जाता है ना, यानी कि इसके पिताजी का इंतकाल हो जाता है, तो ये अपने पिताजी के इंतकाल पर खुलकर रो भी नहीं पाता है। कैसे, मतलब किस किस हक से रोए, जबकि अपने पिता को तबीयत ख़राब थी उस हालत में छोड़कर चला आया था, ठीक है। तो बीच में इसके पिताजी का इंतकाल भी हो जाता है और जा भी नहीं पाता है ये। तो अब जब इसको अपनी गल गलती का एहसास होता है तो ये क्या करता है, अब शहर को छोड़ करके वापस अपने गांव में आता है। जब ये अपने गांव में आता है तो वही मतलब देखता है कि कुछ नहीं बदला है, बिल्कुल जैसा छोड़ कर वो गया था सब कुछ वैसा ही है। उसी तरीके से केले, आम के पेड़ हैं, ठीक है, बरगद का पेड़ है, पपीता का पेड़ है, सब उसी तरीके से है, ठीक है। और उसका घर उसी तरीके से, कोई बदलाव नहीं। घर के चौखट पर जैसे ही अपना पैर रखता है तो देखता है कि छत का साया गायब है, ठीक है, और नीचे उसको पानी ही पानी नज़र आती है। पिताजी तो है नहीं, वालिद तो है नहीं, वालिद का साया सर से गायब है, ठीक है। उसके बाद से जब घर में एंटर करता है तो उसकी माँ बैठी रहती है चारपाई पर। जब वो आता है तो उसकी माँ उसको पहचान भी नहीं पाती है, देखती है ध्यान से, देखती है आखिर कौन है कौन है, ठीक है, बूढ़ी हो गई रहती है, देखती है ध्यान से, पहचान भी नहीं पाती है। तो फिर वो बताता है, मतलब कि सभी लोग जो है ना, मतलब उस गांव के सभी लोग इकट्ठा हो जाते हैं, दोस्त भी आ जाते हैं, लेकिन सभी लोग उसको पहचानने से इनकार कर देते हैं। क्यों? क्योंकि वो अपने पूरे गांव को, अपने पूरे परिवार को छोड़कर सिर्फ खुदगर्ज होकर, सेल्फिश होकर चला गया था, ठीक है। तब उस वक्त जो है ना, वो शख्स अपने आप को Kati hui shakh की तरह महसूस करता है। तब उसको इस चीज़ का एहसास होता है कि वाकई में जब एक पेड़ से, एक दरख्त से उसकी शाख यानी कि टहली टहनी कट कर अलग हो जाती है ना, तो फिर वापस जोड़ने की कितना भी कोशिश कर लो वो वापस जुड़ नहीं पाती है पहले की तरह। उसी तरीके से इंसान के रिश्ते होते हैं, रिश्ते जब एक बार टूट जाया करते हैं तो पहले की तरह वापस जोड़ा नहीं जा सकता है, इम्पॉसिबल है, ठीक है। तो यही चीज़ का उसको एहसास होता है और यहीं पर कहानी का दी एंड हो जाता है। तो I hope आप लोगों को Kati hui shakh ये भी कहानी समझ में आ गया होगा। चैप्टर नंबर थ्री और फोर दोनों चैप्टर कंप्लीट। राइटर के बारे में टेंशन नहीं लीजिए, लेखक के बारे में आप लोगों को बता दूंगी। अब चैप्टर नंबर फाइव का नाम है आशियाना। आशियाना का मतलब होता है घर, हाउस, होम, ठीक है। तो आशियाना जो है ना, इस चैप्टर का टाइटल है, जिसके राइटर हैं Negar azim. यानी कि आशियाना इस अफसाना की अफसाना निगार कौन है? Negar azim है, ठीक है। Negar azim के बारे में हम लोग बाद में समझेंगे, सबसे पहले मैं आप लोग को कहानी बता देती हूँ। आशियाना यानी कि घर, आप लोग जानते हैं अपना घर अपना ही होता है, अपने घर पर खुद का राज होता है, खुद का हुक्म चलता है। हम लोग जहाँ चाहे सोएं, नीचे सोए, ऊपर सोए, छत पर सोए, कहीं पर भी सोए, कुछ भी बना कर खाएँ, ठीक है, अपने घर में कुछ भी करें, मनमौजी करें, ठीक है, अपना घर अपना ही होता है, ठीक है।
तो इस कहानी के जो है ना, आशियाना नाम के इस कहानी के जो मरकज़ी किरदार यानी कि मेन कैरेक्टर है वो है बरकत अली और ज़रीना। बरकत अली ज़रीना के हस्बैंड यानी कि शौहर रहते हैं और ज़रीना बरकत अली की वाइफ यानी कि बीवी रहती हैं। ये एक दूसरे के हस्बैंड वाइफ रहते हैं, बरकत अली और ज़रीना, ठीक है। बरकत अली और ज़रीना के दो बेटे मतलब दो बच्चे थे। पहले बच्चे मतलब कि एक बेटी और एक बेटा। बरकत अली और ज़रीना के दो बच्चे, बेटी का नाम था रुकैया और बेटा का नाम था सिराज। बेटी को पढ़ाए लिखाए और बेटी जब बड़ी हुई तो इसकी शादी करके ससुराल भेज दिए। ससुराल में जाकर ये खुशहाल ज़िंदगी बिताने लगी। अब बात कर लेते हैं ज़रा बेटे की। बरकत अली ज़रीना जो है ना, ये दोनों जन अपने बेटे को भी पढ़ाएँ, ठीक है, और ये बेंगलोर में इसको नौकरी मिल गई, ठीक है, और बेंगलोर में जाकर ये नौकरी करने लगा। ये भी पढ़ लिख कर अच्छा नौकरी कर रहा था, अपने वालिद और वालिदा को पैसे भी भेजता था, अच्छी नौकरी मिल गई थी और उसके बाद से अच्छा भी पैसा मिल रहा था। अपने वालिद वाल, अपने वालिद और वालिदा को ये पूछता भी था, पैसे भी भेजा करता था। तो अब क्या किए बरकत अली और ज़रीना अपने बेटे सिराज की शादी कर दिए इरफाना नाम की लड़की से, ठीक है। तो बेटे और बहू का क्या नाम है, सिराज और इरफाना। तो बेटे और बहू जो है ना, ये जाकर बेंगलोर में ही रहने लगे, यानी कि सिराज की नौकरी बेंगलोर में ही लगी थी तो ये अपने बीवी को वहीं पर लेकर चला गया, ठीक है, और वहीं पर रहता था। और सिराज और इरफाना के भी दो बेटे थे, एक का नाम था अदनान, दूसरा का नाम था फ़रहान। अदनान नौ बरस का हो गया था यानी कि नौ साल का, और फ़रहान पाँच बरस का हो गया था यानी कि पाँच साल का, ठीक है। अब देखिए बरकत अली और ज़रीना को जो है ना, क्योंकि ये घर में अपने आशियाने में अकेले हो गए थे, बेटी थी तो बेटी की तो शादी ही हो गई थी और बेटा था तो उसको बेंगलोर में नौकरी मिली थी, वहीं पर काम कर रहा था और अपने बीवी बच्चों को वहीं पर रखा था, ठीक है। तो ये अपने आशियाना में अकेले हो गए थे, ठीक है। किसी से बात करना मतलब जैसे नाती पोता होते हैं तो फिर हंसी मजाक होती है, बातचीत होती है, दिल बहलता है, तो उस तरह की कोई बात नहीं थी, अकेले हो गए थे दोनों जन। तो फिर सिराज और इरफाना क्या किए, यानी कि इनके बेटे और जो बहू है वो अपने घर बुला लिए बेंगलोर में ही। तो ये बेंगलोर जाकर रहने लगे और खूब देखभाल किया करते थे, खातिरदारी खूब होती थी, मतलब बेटे बहू बहुत ही अच्छे मिले थे, सुशील थे, ठीक है, आदर्शवादी थे, आप यूँ कह सकते हैं कि मतलब कि सिराज और इरफाना बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट दिया करते थे बरकत अली और ज़रीना को, ठीक है। तो ये उनके घर जाकर रहने लगे, ठीक है। स्टार्टिंग कोई भी काम नहीं करने देती थी उनकी बहू इरफाना, और सिराज भी उनको कोई काम नहीं करने देता था बरकत अली और ज़रीना को। स्टार्टिंग में तो इनको खूब मज़ा आ रहा था, ठीक है, अपने बेटे और बहू के घर पर जाकर रह रहे थे, और लेकिन इस तरह देखते देखते दो तीन साल बीत गए। उसके बाद से बरकत अली और ज़रीना को उकताहट फील होने लगी, क्योंकि इनसे कोई भी काम मतलब करने ही नहीं देते थे। बरकत अली और ज़रीना को इनके जो बेटे और बहू है कोई भी काम करने ही नहीं देते थे, ठीक है। कोई भी काम करने जाती ज़रीना तो उसकी मतलब ज़रीना की जो बहू है इरफाना, वो कहती रहने दीजिए अम्मी जान, आपका वक्त अब गया, अब हमारी बारी है, हमें खातिरदारी करने दीजिए, ठीक है, आप रखिए रखिए, आप आराम से जाकर बैठिए, ठीक है, बाकी सारा काम हम देख लेंगे, ठीक है, आपका समय अब गया, अब आपका वक्त ख़त्म, ठीक है। तो इस तरह बहुत ही ज़्यादा सुशील बहू थी इनकी और कोई भी काम नहीं करने देती थी। यहाँ तक कि ज़रीना जो है ना, जो नौकर थे घर के नौकर, उनको भी कुछ बताती थी कि ये काम इस तरह से करो, कपड़ा इस तरह से डालो, इस तरह सुखाओ, बर्तन इस तरह से मांजो, मतलब ये नौकरों को बताया भी करती थी ना ज़रीना, तो इनकी बहू इरफाना जो है ना वो कहती थी कि अम्मी जान आप इतना स्ट्रेस क्यों ले रही हैं, आप रहने दीजिए, आप मत बताइए, हम हैं ना, आप क्यों इतना टेंशन ले रही हैं, आप आराम से चुपचाप बैठा कीजिए, ठीक है ना, आपका वक्त गया, अब हमारी बारी है, ठीक है। इस तरीके से कोई भी काम करने नहीं दिया जाता था, यहाँ तक कि नौकरों को बोलने भी नहीं दिया जाता था, ठीक है। और इस तरह से जो है ना बरकत अली और ज़रीना थक चुके थे, क्योंकि दिन भर कोई काम नहीं था, सिर्फ खाओ और आराम करो, खाओ और आराम करो। तो इसी चीज़ से उकताकर एक दिन बरकत अली खुद अपनी वाइफ यानी कि बीवी ज़रीना से बोल पड़े कि थक गया हूँ इस तरह से आराम करते करते, अगर इस तरह से आराम मिलेगा तो शरीर में तो बीमारी ही हो जाएगी। ये हमारा घर नहीं है ज़रीना, ये हमारे बेटे और बहू का घर है, जहाँ पर उनका हुक्म चल रहा है। चलो हम अपने पुराने वाले आशियाने में ही चलते हैं, वो हमारा घर है, वहाँ पर हमारा हुक्म चलेगा। भले ही तुम रोटी चटनी ही बनाना, ठीक है, चाय ही चलेगा, ठीक है, चावल ही जिस तरह भी से हो, मतलब उस तरह से तुम बनाना, लेकिन हम लोगों के आशियाने में हम लोग का हुक्म चलेगा। हम लोग जिस तरीके से चाहें उस तरह से रह सकते हैं, खुलकर काम कर सकते हैं, ठीक है, कोई भी काम हो कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये बेटे और बहू का घर है, यहाँ पर तो हमें बोलने भी नहीं दिया जा रहा है, सिर्फ चुपचाप बैठे रहो और खाओ, चुपचाप बैठे रहो खाओ, ठीक है। वक्त भी नहीं है हमारे बेटे और बहू के पास कि वो लोग हमसे बात कर सकें, ठीक है। और बस आराम आराम आराम, थक गया हूँ इस तरह से, चलो हम लोग अपने पुराने वाले आशियाने में ही चलते हैं, तुम चाय बनाकर हमको देना, वही रोटी चटनी ही चलेगा, लेकिन वहाँ पर अपना हुक्म होगा, वहाँ पर इस, इस तरह से फीलिंग आएगी कि ये हमारा घर है, ठीक है। तो ये चीज़ जो है ना ज़रीना बोलने ही वाली थी, तब तक उनके शौहर आकर बोल देते हैं ये बात, तब ये वापस अपने घर चले जाते हैं लोग अपने पुराने वाले आशियाने में। और फाइनली यहाँ पर ये कहानी का दी एंड हो जाता है और आगे नहीं बताया कहानी, कहानी का यहीं पर दी एंड, कहानी ख़त्म। I hope आप लोगों को ये तीनों चैप्टर समझ में आया होगा, चैप्टर नंबर थ्री फोर फाइव, तीनों चैप्टर में जो भी अफसाना यानी कि जो भी कहानी था वो मैं आप लोगों को बता दी। कहानी कैसा लगा ये तीनों आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना है। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट लाइक कर दे अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो। और स्टार्टिंग में ही मैं आप लोगों को बोली थी कि आप लोगों को शेयर कर देना है जितना ज़्यादा हो सके, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करें, हो सके तो स्टेटस ज़रूर लगाइएगा। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। अब चलिए एक एक करके इन तीनों चैप्टर के राइटर के बारे में समझ लेते हैं। सबसे पहले चैप्टर नंबर थ्री यानी कि फ़रार नाम के इस चैप्टर के जो मुसन्निफ़ है Sayyed mohammad mohsin, उनके बारे में जो भी जानकारी दिया गया है उसको समझेंगे। उसके बाद से Kati hui shakh इस अफसाना की जो अफसाना निगार है डॉक्टर Qamar jahan, इनके बारे में समझेंगे। उसके बाद से Ashiyana नाम के इस चैप्टर के जो मुसन्निफ़ है Negar azim, इनके बारे में समझेंगे। एक एक करके इन तीनों मुसन्निफ़ के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया है, चलिए उन सभी डिटेल्स को ध्यान से समझ लेते हैं और देख लेते हैं। So now without any delay let's go to start. हाँ, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर Sayyed mohammad mohsin के बारे में सारा डिटेल्स दिया गया है और इनका ये इमेज लगाया गया है जो कि उतना साफ-साफ नहीं दिख रहा है, लेकिन उससे हमें क्या करना है, हमें इनके बारे में जो डिटेल्स यहाँ पर जानकारी दिया गया है इसे एक बार समझ लेना है कि क्या-क्या बताया गया है। देखिए, Sayyed mohammad mohsin का शुमार उर्दू के अहम अफसाना निगारों में हो-, होता है। वह नफ्सियात के प्रोफेसर थे। याद रखिएगा, Sayyed mohammad mohsin जो थे वो नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी के प्रोफेसर थे और नफ्सियात ही यानी कि साइकोलॉजी ही उनका ख़ास मैदान था। और उनका एक अफसानों का एक मजमुआ था यानी कि कहानी का एक किताब था जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है अनोखी मुस्कुराहट। तो ये अनोखी मुस्कुराहट कहानी का किताब बहुत ही ज़्यादा मशहूर व मकबूल हुआ उर्दू दुनिया में, जो है ना, उर्दू दुनिया में काफ़ी मकबूल व मारूफ हुआ, ठीक है। और इस मजमूए की बेशतर कहानियाँ नफ्सियाती नौईयत की हैं, यानी कि इस मजमूए में, इस किताब में अक्सर जितनी भी कहानियाँ हैं ना, मतलब ज़्यादातर कहानियाँ वो साइकोलॉजी पर ही बेस्ड है, यानी कि साइकोलॉजिकल कहानी है। और अनोखी मुस्कुराहट डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की एक ऐसी कहानी है जिसके ज़िक्र के बगैर उर्दू अफसाने की तारीख शायद मुकम्मल नहीं हो सकती। यानी कि अनोखी मुस्कुराहट ये एक ऐसा कहानी है ना जिसके मतलब जिसको अगर ज़िक्र नहीं किया जाए, जिसकी बात नहीं की जाए, तो फिर उर्दू अफसाने की तारीख ही नामुकम्मल है, ठीक है। आगे बढ़ देखिए, आगे लिखा गया है कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश 10 जुलाई 1910 ईस्वी को पटना में हुई थी और उनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था सैयद मोहम्मद रशीद। याद रखिएगा, 10 जुलाई 1910 ईस्वी को पटना में Sayyed mohammad mohsin की पैदाइश हुई थी और उनके पिताजी का नाम क्या था, सैयद मोहम्मद रशीद, ठीक है। मोहसिन साहब यानी कि डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन जो है ना 1926 ईस्वी में राम मोहन राय सेमिनरी पटना से मैट्रिक का इम्तहान पास किए थे और 1928 ईस्वी में पटना कॉलेज से इन्होंने आईए का एग्ज़ाम पास किया था और 1933 ईस्वी में ये नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी के साथ बीए ऑनर्स का इम्तहान पास किए और 1934 ईस्वी में नफ्सियात में ही पटना यूनिवर्सिटी से इन्होंने एमए फर्स्ट क्लास से पास किया था। नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी से ही इन्होंने एमए फर्स्ट क्लास से पास किया और गोल्ड मेडल हासिल किया। 1938 ईस्वी में वो पटना कॉलेज में शोबा फ़लसफ़ा में आर्जी तौर पर लेक्चरर बहाल हुए। फिर 1948 ईस्वी में पटना यूनिवर्सिटी के शोबा नफ्सियात में मुस्तकिल तौर पर ये लेक्चरर बहाल हुए। एक बार फिर से यहाँ पर मैं आप लोगों को समझा देना चाहती हूँ कि 1938 ईस्वी में 1938 में वह पटना कॉलेज में शोबा फ़लसफ़ा यानी कि फ़िलासफ़ी का एक डिपार्टमेंट था, उसमें ये आर्जी तौर पर लेक्चरर बहाल हुए थे, यानी कि लेक्चरर के तौर पर ये नौकरी की है। उसके बाद से फिर उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में ये पटना यूनिवर्सिटी के शोबा नफ्सियात में, यानी कि साइकोलॉजी का डिपार्टमेंट था, वहाँ पर ये लेक्चरर बहाल हुए और उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में वह शोबा नफ्सियात में सदर शोबा नफ्सियात मुकर्रर हुए, यानी कि उन्नीस सौ तिरपन में जो नफ्सियात का डिपार्टमेंट यानी कि साइकोलॉजी का डिपार्टमेंट था वहाँ के ये प्रेसिडेंट बना दिए गए, यानी कि सदर शोबा नफ्सियात मुकर्रर हुए। और उन्नीस सौ चौहत्तर में वह अपनी मुलाजमत से सुबुकदोश हुए, यानी कि यही सदर शोबा नफ्सियात पर ये काम करते रहे, इसी पोस्ट पर ये काम करते रहे और इसी पोस्ट से इनका रिटायरमेंट हुआ, यानी कि सुबुकदोश हो गए। ठीक है, उनकी किताबों में अनोखी मुस्कुराहट अफसानों का मजमुआ है, याद रखिएगा। अनोखी मुस्कुराहट क्या है? ये अफसानों का मजमुआ है, यानी कि कहानी का किताब है। अगर बात की जाए नफ्सियाती ज़ाविये, तो नफ्सियाती ज़ाविये जो है ना ये एक नफ्सियाती मज़ामीन है, मज़ामीन का मजमुआ है, यानी कि मजमून, नफ्सियाती मज़ामीन यानी कि मजमून, ऐसे का ये किताब है नफ्सियाती ज़ाविये। और ज़ख्म के फूल ये जो किताब है ये शायरी मजमुआ है, यानी कि शेर व शायरी का किताब है, ये याद रखना है। इसके अलावा उनकी दूसरी किताबें भी शाये हुई हैं जिसका नाम यहाँ पर नहीं दिया गया है, लेकिन ये इनकी ढेर सारी किताबें हैं। ठीक है, Sayyed mohammad mohsin की जो है ना तीन बेटे और चार बेटियाँ। अच्छा, Sayyed mohammad mohsin को तीन बेटे और चार बेटियाँ थीं। आपने उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में अपनी अहलिया के साथ हज का फरीदा फरीज़ा अदा किए थे। यानी कि एक बार फिर से सुनिए यहाँ पर, Sayyed mohammad mohsin के कितने औलाद? तो सात औलाद, तीन बेटे और चार बेटियाँ। और उन्नीस सौ तिहत्तर में Sayyed mohammad mohsin जो है ना अपनी वाइफ के साथ हज का फरीज़ा भी अदा किए थे। और ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि अपनी अहलिया के साथ Sayyed mohammad mohsin ने कब हज का फरीज़ा अदा किया, तो उन्नीस सौ तिहत्तर में। ठीक है, और Sayyed mohammad mohsin की वफ़ात दो हज़ार दो ईस्वी में इलाज के दौरान दिल्ली में हो गई थी। ठीक है, तो यहाँ पर Sayyed mohammad mohsin के बारे में जान गए जो कि फ़रार नाम के अफसाना के अफसाना निगार हैं। अब आगे बढ़ते हैं, Kati hui shakh नाम के अफसाना के अफसाना निगार Qamar jahan हैं, इनके बारे में देखिए यहाँ पर डिटेल्स दिया गया है। लिखा गया है कि Qamar jahan की पैदाइश तकरीबन उन्नीस सौ इक्यावन नहीं तो बावन ईस्वी में समस्तीपुर ज़िला के मर्दुमखेज़ गांव बुज़ुर्ग द्वार में हुई थी और उसी गांव को उनका आबाई वतन समझा समझना चाहिए। ठीक है, मतलब ये वहीं के मूल निवासी हैं, मर्दुमखेज़ गांव बुज़ुर्ग द्वार की। ठीक है, बुज़ुर्ग द्वार में इनकी पैदाइश हुई थी जो कि समस्तीपुर ज़िला में था और उन सब इक्यावन नहीं तो बावन ईस्वी में इनकी पैदाइश हुई थी, यानी कि जन्म हुआ था। आपके वालिद का नाम सैयद अताउल हक था, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। ख़ानदान के अफराद इल्म अदब इल्म अदब से दिलचस्पी रखते थे, यानी कि इनके ख़ानदान में जितने भी लोग थे वो पढ़े लिखे लोग थे, इल्म अदब से दिलचस्पी रखते थे। रिवायती तालीम हासिल करने के बाद Qamar jahan जो है ना पटना आ गई और पटना यूनिवर्सिटी से उन्होंने उर्दू सब्जेक्ट में एम ए किया और पी एच डी भी किया। और उर्दू अदब से फ़ितरी दिलचस्पी होने की वजह से वो तालिब इल्मी के ज़माने में ही, यानी कि उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी से ही वो अफसाना लिखना शुरू की। उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में जो है ना उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी से ही ये जो हैं Qamar jahan वो अफसाना लिखना शुरू कर दी थी और आपकी पहली कहानी जुनून वफ़ा है। याद रखिएगा Qamar jahan की पहली अफसाना, पहला अफसाना जो है ना यानी कि पहली कहानी वो क्या है, जुनून वफ़ा, जो माहनामा सुबह नौ पटना से उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में इशाअत पज़ीर हुआ। यानी कि ये जो पहला कहानी है जुनून वफ़ा, ये मंथली मैगज़ीन था जिसका नाम था सुबह नौ। मंथली मैगज़ीन का क्या नाम था? सुबह नौ। पटना से उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी, उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में इस, इसी पहली कहानी यानी कि इनका जो पहला कहानी था जुनून वफ़ा, इसको प्रकाशित किया गया सुबह नाम के, सुबह नौ नाम के मंथली मैगजीन से पटना से उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सुंदरवती महिला कॉलेज भागलपुर के शोबा उर्दू से आपने अपनी तदरीसी कैरियर का आगाज़ किया। यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था कि Qamar jahan ने अपनी तदरीसी कैरियर का आगाज़ किस कॉलेज से किया, तो ऑप्शन में दिया रहेगा सुंदरवती महिला कॉलेज। याद रखिएगा ये अपने टीचिंग सर्विस की शुरुआत सुंदरवती महिला कॉलेज भागलपुर से की थी और तरक्की करके भागलपुर यूनिवर्सिटी के सदर शोबा उर्दू तक के ओहदे को संभाला। ठीक है, यानी कि सदर शोबा उर्दू यानी कि उर्दू का जो डिपार्टमेंट था वहाँ की सदर यानी कि प्रेसिडेंट भी बनी थी, वह उस पोस्ट को भी इन्होंने संभाला। और अफसाना निगारी के अलावा आपके मुतअद्दिद तनकीदी मज़ामीन के मजमूए भी शाये होकर मंज़र आम पर आ चुके हैं। Qamar jahan की तसानीफ़ में तीन अफसानवी मजमूए हैं, यानी कि तीन अफसानवी मजमूए यानी कि तीन कहानी का किताब याद रखिएगा Qamar jahan का लिखा हुआ, जिसमें पहला का नाम है चारागर जो कि उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ था, अजनबी चेहरे जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में ये प्रकाशित हुआ था, और यादनगर जो कि इसको अभी प्रकाशित नहीं किया गया, ज़ेर इशाअत है। ठीक है, तो ये तीन अफसानवी मजमूए यानी कि कहानी की किताब है Qamar jahan का लिखा हुआ, याद रखना है। अख्तर अख्तर शीरानी की जिन्स व रूमानी शायरी, मेयार, कलाम अब्दुल्ला हाफिज़ मस्कीपुरी, तहकीक व तदवीन कलाम और हर्फ आगही, ये आपकी तनकीदी तसानीफ़ हैं। ठीक है, यानी कि तनकीदी तसानीफ़ यानी कि इन्होंने तनकीद भी लिखा है और तनकीद का नाम याद रखिएगा। अख्तर शेरानी की जिनसी और रूमानी शायरी, मेयार और कलाम अब्दुल्ला हाफिज़ मश्कीपुरी यानी कि तहकीक व तदमीन कलाम है और हर्फ आगही, ये सब क्या है, ये Qamar jahan की लिखी हुई तनकीद है। चलिए यहाँ पर Qamar jahan के बारे में कंप्लीट हो गया सारा डिटेल्स। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है Negar azim के बारे में जो भी जानकारी दिया गया है वही है यहाँ पर। ये आप लोगों के बुक का ही आप यूँ कह सकते हैं इमेज है। तो Negar azim जो कि आशियाना नाम के अफसाना निगार हैं, तो चलिए इनके बारे में समझ लेते हैं। Negar azim अहद हाजिर की एक अहम अफसाना निगार हैं, यानी कि Negar azim जो है ना ये जदीद दौर की बहुत ही अहम अफसाना निगार हैं। इनका रियल नेम यानी कि असल नाम मलिका मेहर निगार है और कलमी नाम Negar azim है। ठीक है, वह उर्दू दुनिया में मशहूर और मकबूल हुई किस नाम से, तो Negar azim के नाम से, लेकिन इनका रियल नेम मलिका मेहर निगार याद रखिएगा।
उर्दू के अलावा उन्होंने ड्राइंग और पेंटिंग में भी एमए किया। याद रखिएगा, उर्दू के अलावा, उर्दू में तो ड्राइंग और मतलब उर्दू के अलावा उन्होंने एमए तो किया ही है, लेकिन उर्दू के अलावा ड्राइंग और पेंटिंग में भी इन्होंने एमए किया है। इन्होंने सादत हसन मंटू की अफसाना निगारी का तनकीदी जायज़ा पेश करके जामिया मिल्लिया इस्लामिया से पीएचडी की डिग्री भी हासिल की थी। जामिया मिल्लिया इस्लामिया कॉलेज से ये पीएचडी की डिग्री भी हासिल किए थे और उस वक्त ख़वातीन अफसाना निगारों में उनकी ख़ास पहचान यूँ भी बनती है कि उन्होंने ख़वातीन के जज्बात व महसूसात का महसूसात और उनके मसाइल पर मुतअद्दिद अफसाने लिखे। यानी कि यहाँ पर Negar azim की पहचान इसलिए बन जाती है क्योंकि उन्होंने जितने भी औरतें थीं यानी कि ख़वातीन की जज्बात व महसूसात को अपने अफसानों में ढाला था, यानी कि औरतों के फीलिंग्स को उन्होंने अफसाने यानी कहानी में ढाला। ठीक है, इस वजह से ये और भी ज़्यादा मशहूर और मकबूल हो गई। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Negar azim के अफसानों का पहला मजमुआ जिसका नाम है अक्स, वो उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में शाये हुआ था। Negar azim का पहला मजमुआ यानी कि कहानी की किताब का नाम क्या है, याद रखना है, अक्स नाम है, जो कि उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में शाये हुआ था, प्रकाशित हुआ था। और उसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में उनका मजमुआ जिसका नाम था गहन, वो प्रकाशित हुआ। यानी कि गहन नाम का जो किताब था वो उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में प्रकाशित हुआ। और अफसाने के अलावा उन्होंने सफ़रनामे और तनकीद के मैदान में भी नुमाया काम किया है। उन्होंने हरचरण सिंह के चावलिया की, एक मिनट, अच्छा, उन्होंने हरचरण सिंह चावला की शख्सियत और फ़न का जायज़ा भी पेश किया था। बहादुर शाह ज़फ़र की शख्सियत और उनकी शायरी पर भी उनकी अहम तनकीदी किताबें भी शाये हो चुके थे। यानी कि बहादुर शाह ज़फ़र की शख्सियत और उनकी शायरी, बहादुर शाह ज़फ़र शेर व शायरी भी करते थे और उनकी शख्सियत पर भी उन्होंने तनकीदी किताब लिखा था और उसको भी शाये किया गया। ठीक है, Negar azim ने गर्द आवारगी के नाम से एक सफ़रनामा भी लिखा था जो कि ख़ासा मकबूल हुआ। यानी कि उन्होंने एक सफ़रनामा भी लिखा था जिसका नाम क्या है, गर्द आवारगी, ये भी काफ़ी मशहूर व मकबूल हुआ था। तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है पूर्ण रूप से तीनों चैप्टर कंप्लीट। चैप्टर नंबर 5 तक कंप्लीट हो चुका है। अब अगले वीडियो में मैं आप लोगों को चैप्टर नंबर 6 पढ़ाऊंगी और देखिए कितना चैप्टर मैं अगले वीडियो में कंप्लीट कराती हूँ, ये तो आप लोगों को अगले वीडियो में ही पता चलेगा। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारी वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। ठीक है, फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।